2024 में YouTube का जो एल्गोरिथम है वो पूरी तरीके से चेंज हो चुका है। अगर दोस्तों आप 2024 में एक यूट्यूबर बनना चाहते हैं तो आपको YouTube पर वीडियो Upload करने का सही तरीका पता होना चाहिए, तभी आप जो YouTube पर Video Upload करके YouTube से पैसे कमा सकते हो।
हाँ भाई हाँ।
देखिए दोस्तों, इस वीडियो में आपको बता दूं, आप लोग अगर पुराने तरीके का यूज़ करके वीडियो Upload कर रहे होगे तो शायद वो तरीका काम नहीं कर रहा होगा। देखिए मैं आपको एक बात और बता देता हूं, YouTube के नए एल्गोरिथम के अनुसार आपको वाईटी स्टूडियो का यूज़ करके अपनी वीडियो को Upload करना चाहिए। अब दोस्तों शायद आपको ना पता हो किस तरीके से वाईटी स्टूडियो का यूज़ करना है, तो दोस्तों इस वीडियो को बिल्कुल ध्यानपूर्वक देखना, मैं आपको सब कुछ बताऊंगा ए टू जेड, किस तरीके से आप टाइटल लिख सकते हो, हाई सर्च वॉल्यूम वाला जो कीवर्ड है किस तरीके से आपको टाइटल में लगाना है, कैसे आपको डिस्क्रिप्शन में हाई सर्च वॉल्यूम वाले कीवर्ड लिखने हैं और किस तरीके से आपको टैग वाले सेक्शन में टैग लगाने हैं। एंड दोस्तों तीसरी और जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात होती है वो है कि टैग। अब अब दोस्तों आपने देखा होगा कि YouTube पर काफ़ी सारे क्रिएटर आपको बताते होंगे कि उनके टैग कुछ इस तरीके से रैंक करते हैं। अब दोस्तों ये टैग किस तरीके से रैंक करते हैं वो भी इस वीडियो में बताऊंगा। पहले आपको सीखना होगा कि वीडियो किस तरीके से Upload की जाती है। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले कल की वीडियो के विनर का प्रमोशन देख लीजिए। अगर आप लोग भी प्रमोशन कराना चाहते हो तो सुबह साढ़े बजे आइए, वीडियो को फुल वॉच करके एक प्यारा सा कमेंट करिए। अगर आपका नाम यहाँ पर आ जाता है तो हम अपने कम्युनिटी टैब पर आपका फ्री में प्रमोशन कर देते हैं एंड आपको 100 सब्सक्राइबर अपनी तरफ से दे देते हैं। सो दोस्तों देख सकते हो मैंने स्क्रीन रिकॉर्डिंग आपके सामने लगा दी है। अब किस तरीके से आपको वीडियो Upload करना है पहले हम वो सीखेंगे। इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको YouTube channel open कर लेना है एंड ओपन करने के दोस्तों बाद आपको प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर देना है एंड क्लिक करने के बाद दोस्तों आप चाहो तो यहाँ से Upload वीडियो सेलेक्ट करके वीडियो Upload कर सकते हो, या आप जो है क्रोम ब्राउजर से भी कर सकते हो, कहीं से भी आप कर सकते हो। एंड दोस्तों यहाँ पर मैं वाईटी स्टूडियो पहले यहाँ से देखो ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। मैं अपना वाईटी स्टूडियो यहाँ से किया ओपन, देखो ये मेरा वाईटी स्टूडियो, ठीक है। अब दोस्तों चाहे तो आप यहाँ पर प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके यहाँ से भी Upload कर सकते हो, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप जो है यूट्यूब एप्लीकेशन का यूज़ करके अपनी वीडियो को Upload कर सकते हो, ठीक है। मान लीजिए आप किस टॉपिक पर वीडियो बना रहे हो, मान लेते हैं जैसे मैं वीडियो बना रहा हूं कि YouTube पर Video Upload kaise Karen, या मैं वीडियो बना रहा हूं कि YouTube पर सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाएं, इस तरीके से मैं वीडियो बना रहा हूं, मान लेते हैं, ठीक है। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पर देखिए एनालिटिक्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करूंगा। सबसे पहले मुझे चाहिए टाइटल, तो मैं टाइटल कैसे लिखूंगा पहले उसके ऊपर बात करते हैं। तो यहाँ पर मैं बैक कर लेता हूँ। बैक करने के लिए दोस्तों सबसे पहले मैं दोस्तों क्या करूंगा, यहाँ पर करूंगा इस वाले लोगो वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दूंगा, ठीक है। एंड यहाँ पर मैं करूंगा टर्न ऑन इनकॉग्निटो मोड, इस तरीके से मैं क्लिक कर दूंगा। एंड क्लिक करने के बाद सबसे पहले मैं सर्च बार वाले बटन पर यहाँ पर क्लिक कर दूंगा। अब सबसे पहले मैं आपको एक बात बता दूं, जब भी आप टाइटल लिखो तो दो कीवर्ड आपको टाइटल में लिखना है, एक हिंदी में कीवर्ड लिखना है, एक इंग्लिश में कीवर्ड लिखना है। देखिए दोस्तों, कभी-कभी क्या होता है कि कुछ लोग हिंदी में सर्च करते हैं, कभी-कभी क्या होता है कुछ लोग इंग्लिश में भी सर्च करते हैं। जैसे मैं वीडियो बना रहा हूँ सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाए, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ सब्सक्राइबर कैसे बढ़ाए, ठीक है। जैसे मैंने यहाँ पर लिखा तो आपके सामने देख सकते हो सबसे ऊपर आ गया हिंदी का वो कीवर्ड जो सबसे ज़्यादा सर्च किया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको क्लिक कर देना है एंड क्लिक करने के बाद दोस्तों आप आपको क्या करना है, इसको कॉपी कर लेना। ये आपका पहला टाइटल हो गया, ठीक है। तो इसके लिए सबसे पहले आप अपने उसमें नोटपैड का यूज़ भी कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, नोटपैड का यूज़ कर लेता हूँ। यहाँ पर देखिए मेरे नोट्स आ गए, तो यहाँ पर मैं क्लिक करके नोटपैड में सबसे पहले अपना पहला टाइटल लिख दूंगा। अब दोस्तों यही टाइटल का यूज़ करके आपको अपना सेकंड टाइटल जनरेट करना है, कैसे करना बताता हूँ। इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना पड़ेगा, अपना वाई टी स्टूडियो ओपन करना पड़ेगा एंड यहाँ पर आपको एंडेक्स वाले ऑप्शन पर जाना पड़ेगा। एंड जाने के बाद आपको यहाँ पर रिसर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करना पड़ेगा एंड यहाँ पर आपका जो भी टाइटल था उस टाइटल को आपको यहाँ पर क्लिक करके सर्च कर देना है एंड यहाँ पर आपको सर्च टर्म पर क्लिक करके इस तरीके से सर्च कर लेना है। अब दोस्तों यहाँ पर मिलता है सर्च ऑन यूट्यूब, यानी कि यूट्यूब पर सबसे ज़्यादा क्या सर्च किया जा रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो how to get millionaire subscribers on, देखो millionaire of subscribers on YouTube, ये भी सर्च किया जा रहा है। How to get subscriber on YouTube fast, यानी कि ये हाई सर्च वॉल्यूम वाला कीवर्ड है और ये मीडियम सर्च वॉल्यूम वाला कीवर्ड है। तो अब हाई सर्च वॉल्यूम वाला कीवर्ड ये भी ले सकते हो, ये भी ले सकते हो, ये भी ले सकते हो और ये मीडियम आ गया, ये भी ले सकते हो, ठीक है। तो मैं मान लेता हूँ, मैं ये वाले लेता हूँ how to get subscriber on YouTube fast. तो मैं इसको जल्दी से कॉपी कर लेता हूँ एंड कॉपी करने के बाद मैं क्या करूँगा, या इसी पर सर्च कर लेता हूँ how to get, how to get subscriber on YouTube fast, यही वाला था ना कीवर्ड। तो हम इस कीवर्ड को भी यहाँ से कॉपी कर लेंगे एंड अपने नोटपैड में जाकर क्या करेंगे, इस वाले कीवर्ड को भी हम इस तरीके से लगा लेंगे एंड ये हमारा क्या हो गया, ये हमारा हो गया टाइटल, ठीक है। ये हमारा टाइटल लिखकर रेडी होगा। अब दोस्तों बारी आती है डिस्क्रिप्शन में अपने टैग डालने की। आपने देखा होगा कि डिस्क्रिप्शन में काफ़ी सारे लोग टैग डालते हैं, ये कहाँ से डालेंगे तो हम बताते हैं। देखिए इसके लिए आपको कुछ नहीं करना, ओनली आपने जो वाई टी स्टूडियो में जो कीवर्ड सर्च किए हैं इन कीवर्ड्स को आपको क्या करना है, एक एक करके सारे के सारे कीवर्ड आपको कॉपी कर लेना है। या आप कॉपी ना कर पाओ तो इस तरीके से आपको स्क्रीनशॉट ले लेना है। स्क्रीनशॉट लेने के बाद आपको बैक आ जाना है एंड बैक आने के बाद आपके मोबाइल में इस तरीके से गूगल होगा या आप क्रोम ब्राउजर का भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको एक फोटो का ऑप्शन मिल गया, इस पर आपको क्लिक कर देना है एंड उसी फोटो को आपको इस पर क्लिक कर देना है एंड यहाँ पर आपको क्या करना है, सारे कीवर्ड्स को आपको यहाँ से जाकर कॉपी कर लेना है इस तरीके से एंड कॉपी करके अपने नोटपैड में चले जाना है इस तरीके से। देखिए मैं आपको बिल्कुल लाइव प्रूफ दिखा रहा हूँ, ठीक है। चले जाना है, चले जाने के बाद आपको इस तरीके से यहाँ पर पेस्ट कर देना है एंड पेस्ट करने के बाद एक सारे के सारे कीवर्ड देख सकते हो आपके उसमें आ चुके हैं। दोस्तों मैं इसी तरीके से सारे के सारे जो कीवर्ड है एक एक करके कॉपी कर लेता हूँ एंड अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कुछ इस तरीके से डाल दूंगा। ये होगा हमारे, देखो टाइटल लिख गया, डिस्क्रिप्शन लिख गया और डिस्क्रिप्शन में अपना टाइटल सबसे ऊपर भी डाला करो, ठीक है। दो काम हो गए। अब बारी आती है हैशटैग की, डिस्क्रिप्शन में हैशटैग भी लगाना है। तो हैशटैग के लिए दोस्तों आप क्या कर सकते हो, हैशटैग के लिए आप क्रोम ब्राउजर मतलब अपने यूट्यूब को ओपन करना इनकॉग्निटो मोड पर, और यहाँ पर आपको डाल देना हैशटैग सब्सक्राइबर, ठीक है। तो यहाँ पर देखो आ चुका है हैशटैग सब्सक्राइबर्स कैसे कैसे बढ़ाएं, hashtag subscribe, hashtag subscribe button, hashtag subscribe please, hashtag subscribe, इस तरीके से आपके सामने काफ़ी सारे हैशटैग आ जाते हैं। इन हैशटैग का आप यूज़ कर सकते हो एंड अपने कैटेगरी के किसी भी दो बड़े क्रिएटर के हैशटैग भी आप लगा सकते हो। ये हो गया आपका पूरा प्रॉपर डिस्क्रिप्शन, ठीक है। अब दोस्तों बारी आती है आपके टैग वाले सेक्शन की। तो टैग वाले सेक्शन में आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने टाइटल में जो आपने कीवर्ड लगाया स्टार्टिंग में, वो कीवर्ड जाकर आपको ऊपर लगा देना है। एंड सेकंड नंबर पर भी वही कीवर्ड आपको जो सेकंड टाइटल डाला उस कीवर्ड को भी आपको जाकर लगा देना है। ये दोनों टाइटल जो कीवर्ड थे टाइटल के, वो आपने टैग वाले सेक्शन में लगा दिए। अब दोस्तों हमें और भी टैग लगाने तो हम कहाँ से लगाएंगे, यहीं से लगाएंगे जो हमने वाइट स्टूडियो में यूज़ किए हैं। देखो high search volume, high search volume, high search volume, high search volume, जो जो हाई सर्च वॉल्यूम वाले कीवर्ड है सबसे पहले उन कीवर्ड्स को उठाकर हम डालेंगे अपने टैग वाले सेक्शन में, ठीक है। फिर उसके बाद डालेंगे हम मीडियम सा वॉल्यूम वाले, मीडियम वॉल्यूम वाले, जहां जहां मीडियम दिखता जाए वो वाले हम डाल देंगे, ठीक है। ये देखो लो वाला छोड़ देंगे, मीडियम मीडियम मीडियम, इस तरीके से हम डाल देंगे, ठीक है। अगर जगह बचती है, 500 वर्ड्स का होता है ना टैग, अगर जगह बचती है तो फिर उसके बाद आप लो वाला भी डाल सकते हैं। एंड लास्ट में अपने चैनल का नाम भी ज़रूर डालना। ये हो गया आपका पूरा का पूरा वीडियो Upload करने का एक प्रॉपर एंड सही तरीका, ठीक है। और अपनी वीडियो को आपको अनलिस्टेड पर Upload करना है। दोस्तों ये सब कुछ लग जाने के बाद अब आपको क्या करना है, अपनी वीडियो को कब Upload करना है। अब आप लोग क्या करते हो, यहाँ पर मैं थोड़ा बंद कर देता हूँ इसकी रिकॉर्डिंग को। अब आप लोग क्या करते हो, वीडियो में टाइटल लगाया, डिस्क्रिप्शन लिखा, टैग लिखा एंड आपने तुरंत वीडियो को Upload कर दिया। ऐसा नहीं करना, आपको कम से कम एक घंटे, डेढ़ घंटे या कम से कम तीस मिनट का आप वेट करो एंड उसके बाद आपको वीडियो Upload करनी है, क्योंकि यूट्यूब अब समझेगा कि ये वीडियो जो है हमें किस टॉप किस कैटेगरी पर भेजनी है एंड किस टाइटल पर रैंक करवानी है, ठीक है। फिर आप वीडियो को Upload कर सकते हो। एंड दोस्तों अब बारी आती है आपके जो टैग होते हैं वो रैंक कैसे करते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको कुछ नहीं करना, ओनली 24 घंटे बाद अपने चैनल अपने अपना देखना पड़ेगा। कैसे देखना पड़ेगा, आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड पड़े, करनी पड़ेगी जिसका नाम है ट्यूब बडी। इस एप्लीकेशन को आप डाउनलोड करोगे, इसमें आप जैसे ही ओपन करोगे तो आपके सामने देखो किस तरीके का इंटरफेस आता है एंड आप इस पर क्लिक करके अपने टैग देख सकते हो रैंक कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, ठीक है। अगर टैग रैंक नहीं कर रहे हैं तो आपके सामने ऑटोमेटिक आ जाएंगे कौन कौन से टैग रैंक कर रहे हैं एंड उन टैग्स को आप देख सकते हो, ठीक है। सो I hope कि दोस्तों आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। मिला है तो वीडियो को लाइक कर सकते हो एंड कमेंट करना अगर आपका कोई डाउट है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।